मैं Ravinder Baraik video volunteers India net में आपका स्वागत करता हूं और इस वक्त मैं खूंटी जिला रनिया प्रखंड के पंचायत-जयपुर ग्राम-खुदीबीर में उपस्थित हुआ हूं और आप सबों को इस वीडियो में बता देना चाहता हूं कि ये जो आप देख रहे हैं ये प्रधानमंत्री आवास जो कि 2019 में बहामनी कड़ुलना विधवा औरत के नाम पर मिला हुआ था, लेकिन 19/8/2022 को आंधी तूफान और भारी बारिश के कारण विशाल इमली पेड़ गिर जाने से इन विधवा औरतों को बहुत ही परेशानी हो रही है। ये इसका कहना है कि मैं मुझे अभी अल्बेस्टर लगाए थे, प्लास्टर बाकी था, लेकिन अल्बेस्टर पूरी तरह टूट चुका है, दीवार भी टूट चुका है, तो लगभग हमको 1.5 लाख रुपया भी खर्च है, हमको नया बनाना होगा। हम इसीलिए हमको बहुत चिंता हो रही है। अब मेरा लड़का भी बाहर गया है काम करने, उसका भी शादी विवाह करना है। इस प्रकार से उन विधवा औरतों के परिवार में 3 सदस्य हैं, तीनों सदस्यों को बहुत ही परेशानी हो रही है। तो आइए सुनते हैं उनकी जुबानी बातों को हम लोग। आपके साथ में क्या समस्या है?
मेरा समस्या घर में पेड़ गिर गया, इसके लिए समस्या है। इसको हटाने के लिए हमको बहुत दिक्कत हो रही है।
कब गिरा है?
शुक्रवार रात को 19 तारीख को।
कैसे गिरा?
हवा पानी से।
हवा पानी से। और क्या क्या दिक्कत हो रहा है आपको इससे?
इसको हटाने के लिए दिक्कत हो रहा है और छत बनाने के लिए भी दिक्कत हो रहा है और सारा कुछ के लिए मेरा लड़का सबका शादी विवाह करने के लिए और प्लास्टर करने के लिए भी बहुत परेशानी हो रहा है।
इस वीडियो में आप सबों को बता देना चाहता हूं कि इनके साथ जो समस्या है उस समस्या का पता मुझे निकोलस कड़ुलना के माध्यम से पता चला और मैं घटनास्थल पर दिनांक 28/8/2022 को पहुंचा और दोनों परिवार से हम लोग मिले। मिलने के उपरांत एक अंचल के नाम से एक आवेदन तैयार किए। आवेदन तैयार करने के बाद हम लोग 29/8/2022 को दोनों परिवार के साथ हम लोग अंचल अधिकारी पर मिलने गए। अंचल अधिकारी नहीं होने के कारण हम लोग अंचल ऑफिस में बड़ा बाबू को हम लोग दे दिए। इसके उन्होंने ये कहा है कि हम इसका रिपोर्ट जल्द तैयार करेंगे और प्रयास करेंगे इनको उचित से उचित मुआवजा मिले। इस समस्या को लेकर के मैं लगातार संबंधित पदाधिकारी से मिलता रहूँगा और इस वीडियो को देखने वाले तमाम दर्शकों से मेरा निवेदन है कि आप भी इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि इनको उचित या जल्द से जल्द मुआवजा मिल सके और उनको रहने में या हटाने में जो परेशानी हो रही है वो परेशानी दूर हो सके।